श्रे स्वामि नारैन भगवान नीजै अक्षर पुरुषुत्त महराज नीजै गुणातितानंद स्वामि महराज नीजै भगत जी महराज नीजै शास्त्री जी महराज नीजै योगी जी महराज नीजै प्रमुक्षवामि महराज नीजै निलकंठ वर्णी नी मूर्ती नू केवू दिव्या आकर्शन हतू अने निलकंठ वर्णी केवा पर्शा पूरता जता था एनी घणी वातो आपने गईकालनी श्री स्वामिनारेंच रित्मानस ग्रंथनी पारायन मा जोही थी साथे निलकंठ वर्णी जे चमतकार बतावयो पोते पूरपाट नदी नी अंदर पड़े आने नदी नो वेग एकदम शांत थे गयो एना उपर कवी ये जे मन ना प्यूतू क्या आवा तो आपना अंतह करनी अंदर कामना क्रोधना लोभना जे घुडा पूरावता होएशे सो प्रशमीत करी सुख करे वोही स्वयम भगवन्त तो एनी पन घणी वातो आपने गईकाले जोही थी हवे आगर निलकंटवर्णी पोते सहजापूर्थी बरेली पधारेशे अने त्यां थी नारदवन प्रती प्रयाण करेशे नारदवन एनो रस्तो पन खुबज विकट हतो वच्चे जंगली प्राणियोंने बदू आवे छता पन निर्भय पने निलकंटवर्णी पोते त्यां अगर पहुँचे शे नारदवन ने अंदर साधना रत जे रुशिगण हतो एने पन निलकंटवर्णी ना दर्शन करेशे खुबज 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 सुन्दर स्तूती निलकंटवर्णी नी करेशे हवे आपने माणिये चंदन तिलक भाल पर राजे आपिच कुमकुम हिंदु विराजे नैननोक सेतनी नह थंता जै हो नैष्ठिक वर निलकंथा धवलतंतु नवत गठित जनेऊ मुंज में खला तिगुणी जरेऊ तुलसी कंथी दोहरी धरी कंथा जै हो नैष्ठिक वर निलकंथा जै हो नैष्ठिक वर निलकंथा कर गई तुम भी पी बनवारी धाक दंड जप माला धारी बहिरवास धर कवपीन वन्ता जै हो नैष्ठिक वर निलकंथा रुचिरम्रिकाजिन कंथ ही छाजे पिंग जटा जनु मुकुट विराजे शाल ग्राम अति सोहत कंथा जै हो नैष्ठिक वर निलकंथा कोमल तनु जनु कुसु मल जावे तप कठोर जो तुलहिन पावे बन वेचरत निर्भने शंका जै हो नैष्ठिक वर निलकंथा जै हो नैष्ठिक वर निलकंथा चंदन तिलक भाल पर राजे ता बिच कुम कुम चंद इंदु विराजे खुबत सुन्दर निलकंथ वर निनी स्थूर मूरती नु वरण निया कविये करियो शे बदा रुशीगणों आ मुर्ती निस्तूती करता कहे शे के खुबत सुन्दर तिलक जानलो वर्णी ना भाली अंदर विराजे शे नैन नोक से तनी न हठनता सतत नासी कागर द्रश्टी पोते करीने रहा शे धवल तन्तू नवगठीत जनेऊ श्वेत तन्तू नी जनोई धारण करीशे मुंज मेखला तिगुणी धरेऊ त्रणवडी एविपली जे मुंज नी मेखला एमने धारण करीशे तुलसी कंठी दोहरी धरी कंठा बेवडी तुलसीनी माला एमने धारण करीशे कर गही तुम्भी पीबनवारी हाथ मा कमंड़ु धारन कर्यु छे धाक दंड जप माला धारी साथे बिजाहत मा पलाश दंड ने जप माला धारी छे बहिरवास धर कवपीन वन्ता बहिरवासे सहीत कवपीन धारन करी छे रुचिर म्रुगा जीन कंधही छाजे सुन्दर म्रुगचर्म यमनां सकंधु पर वीराजे छे पिंग जटा जनों मुकुत विराजे सुन्दरवात कवे हिया करी के पिomed धारन करे dzi जाने के येमने मुगट धारण ना करे होए शालक ग्राम अती सोहत कंठा कंठनी अंदर शाली ग्राम सोही रहा चे कोमल तनु जनु कुसुमल जावे येटलू कोमल येमनु शरीर चे के जाने पुष्पपणे नी आगर लाजी मरे तेम शरीर थी एटलू कठीन तप कर्यू शेमने के जेनी तोले कोई तप आवे ने कोई नु पन तप न आवे बन विचरत निर्भय नहीं शंका जैहो नैश्थिक वर निलकंठा तेपो ते निर्भय पने आवी रिते निलकंठ वर्णी वन्नी अंदर विचरन करी रहा छे अटलू सुन्दर मूर्थी नु वर्णन आपदनी अंदर यहां कभिये कर्यू हवे आगर अजी पन रुषिगणों स्तूती करे शे आतो स्थूल मूर्थी नी स्तूती करी पन हवे निलकंठ वर्णी नी सद्गुण मही मूर्थी नी स्तूती यह बदा रुषिगणों करे शे आपने सामबढ़िए चारुसुभग सुन्दर धर्यो वरणिवेश भगवन्त चिन्तत चित में भोत है अक्षर सुख ही अनन्त नहीं कमपन नहीं धैर्य गमावही हमतनी बिडबन नंगे पावही शीत धूप सहते पथी कंटा जै हो नैश्टि कवर निलकंठा फल दल मूररू कंद हारा कबु जल पी कर करत गुजारा परिग्रह नहीं कचुवरू नहीं संगा जै हो नैश्टि कवर निलकंठा नहीं कबु आतम बेश्मृति पावे ब्रमरव गोपी गीत गुञ्जावे भक्ति केर उर द्रिढ है अंटा जै हो नैश्टि कवर निलकंठा रहे निसंगन को से आरी जनुबिरागने मूरत धारी लेश ही रोचत नहीं दिय गंधा जै हो नैश्टि कवर निलकंठा अक्षर धाम दिखावत न्यारा समुझावत निगमाग मसारा राजन चाहत नहीं धन अंटा जै हो नैश्टि कवर निलकंठा नहीं कमपन नहीं धैर्यवगवाव है महराजना सद्गुणों नो यां वर्णन छे पोते अनेक कष्टों नी वच्चे फरेशे वीच्रण करेशे छता पन कोई पन प्रकारे धीरज गुमावता नथी आपने तो थोडुक विगनावी जाए ने तो पन आपने अपनी धीरज गुमावी देए बेबाकडा थेजीए बन निलकंड फरणी पोते धिरिय धारण करी ने भमत निभीड बन नंगे पावही खुला पगे जंगल नी अंदर गाठ जंगल नी अंदर वीच्रण करी रहाशे शीत धूप सहते पति कंठा पोते शीत लिके शियाळ उनाळ बदो ताप काटाने बधूझ पोते सहन करेशे फल दल मूर अरु कंद आहारा पोते केवड फर दर ने साथे जे कंद मूर इनो जाआर करेशे कमू जलब पी करकरत गुजारा कैया रेक तो केवल जढ़ पीने पोते रहे छे परीग्रह नहीं कचु अरू नहीं संगा कोई दिवस कोई पन प्रकारनो परीग्रह पोते करता ना थी ने इकलाज जाले छे नहीं कमू आतम विस्मृती पावे पोताना आत्मानी विस्मृती एक शण पन पोते करता न थी महाराजे वचना मृत्मा पन कर योग शे कि हमें तो पूरुवे थी हमें आत्माने जुई ये शे हम तो एमने तो बदू आनादी सिद्ध शे प्रमरव गोपी गीत गुंजावे आत्मा रूपे तो एमनी स्थीती शे पन साथे साथे भगवाननी भक्ती पन शे एटले श्रीमत भागवतना भ्रमरव गीत अने गोपी गीत नुपन गुंजन पोते करे शे भक्ती केर उरे द्रीड है अंटा उताना अंतरनी अंदर भक्ती नी एवी एमने आटी पाड़ी दीचे लेश अही रोचत नहीं तीय गंधा लेश पन एमने स्त्रीनी गंध गंध गमती न थी अने जाने साक्षात वैराग्ये मुर्ती मान स्वरुप धारन करियोए एवी निलकंध वर्णी नी मुर्ती शोभेशे अक्षरधाम दिखावत नियारा बद्धाती नियारू एवी पोतानू अक्षरधाम ए समाधी करीने अनेक जीवोने पोते बतावेशे समुझावत निक संगाजे आपने जोईशू कोई पन प्रकार ना राज्यानी सत्ता नी के धन्नी तो एमने स्प्रुहाज नथी जये हो नईश्थी कवर निलकंठा आधी रीते निलकंठ वरनी पोते वीचरण करी रहा चे अने आ रुशी गणोय आवी स्खुबत सुन्दर स्तूती करी एमना आपन सवना भाव पूरा करी निलकंठ वरनी त्यां थी आगर चाले शे बहद्दूर पूर पूर पहुंचे शे अने त्या गंगास नान करी ने गंगाने वर्दान आप्यू के तने हूं हमेशा मारी पासेज राखी अने ए वर्दान अनू सारे आगर जयता श्रीजी पेलू वर्दान एमने चरीतार्थ करिऊ ने आवी रिते नारद बन थी वरनी पोते हरीदवार पधार्या त्यां अकर ब्रहमन वेशे शिवजी ने पार्वती निलकंठ वरनी नी सेवा मा आवेशे अने ए वकद शिवजी तो निलकंठ वरनी ने ओलखी गया एमनी कृपा पार्वती जी ओलखी शक्या ने शिवजी ने खुबज भावती निलकंठ वरनी नी सेवा करता जोई पार्वती जी ने आश्चरिये थे यह एमने तरह तक शिवजी ने पूछी आवी रिते एक नानकडा ब्रहमचारी नी आवा भावती सेवा करो शो कोई दिवस में आऊ जोई नथी बदा आपनी सेवा करता होए पन आप आटला नानकडा ब्रहमचारी नी सेवा करो शे नू कारण शो ए छे कौन ए वख़ते शिवजी ए कविए के तूज ध्यान करी ने जोई ले ए वख़ते पार्वती जी ए ध्यान लगाविए औने निलकंठ वरनी नी कुरु यावेश यावेश झाल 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 ब्रहमी स्थीती तब होत है गुणाती त मिल जाए गुणाती पुरुष मणे तो आपनी ब्रहमी स्थीती थाए पार्वती जी पन क्यारे निलकंठ वरनी ने उलखी शक्या एमनी कुरुपा थी त्रहन गुण थी जारे पर एमनी स्थीती थाई ने एमने ध्यान लगाविए ए वख़ते पोते निलकंठ वरनी ने यथार थोड़की शक्या क्या कौन शे अम तो भगवान पन पोते सत्य संकल्प शे और वो संकल्प करीने शुब संकल्प करीने आप रुच्वी उपर पधारता होए शे के गनानी अगनानी सर्वे जीवो मने देखे प्रसमना अठ्योतेर मां वच्णामृत मां महराज यावात करी शे कारण के आपने बदा केवा शे माईक जीवो शे आपने इंद्रियों अंतह करन पन केवा शे माईक शे तो माईक येवा इंद्रियों अंतह करने करीने और माईक येवा भगवान ना दर्शन आपने कही रीते करी शक्वाना शे पन आतो केवल भगवान ने संतनी एक कृपा आपने प्रमुक स्वामी च्छतने शाय पन आयमनी दया शे तो इहां वाद करवा मावी के ब्रहमी स्थिती पन आपनी त्यारे थाए जो ब्रह्मरूप एवा संत मले तो ब्रह्म सोरूप एवा संत नो समागम आपने करिये तो आपने ब्रह्मरूप थाई इना माटेज आपने रोज ध्याई मंत्रनी अंदर गाई एशे गुणातीतम गुरुम प्राप्या गुणातीत गुरुने मेलवी ने पची ब्रह्म रूप थाई ने भगवान नी बक्ति करवानी शे बाकी महराजे वादकरी दिदी के उपासना वगर अवा प्रगट ब्रह्म स्वरुप संत आपड़ने न मले होए भगवान नुप्रगट स्वरुप न मले होए तो उपासना वगर तो आकाशने तमे गम्मे तिल्लू महराजे तिया अगर द्रश्टान ता पिवंतियना चत्रीसमा वचना मृत्मा आकाशने सो वरस्तुदी चाटो तो ए खारो खाटो स्वाट आवे न आवे एवी रिते उपासना ध्यान बक्ती वगर तो गम्मे ते रिते आतमागनान सिद्ध करवा माटे प्रयत न करो पन एवी रिते आतमागनान सिद्ध थतु न थी आतमनिष्था सिद्ध थती न थी ब्रहमरूप तो एवा ब्रहमरूप संत मले तो एना योगे करिने ज़ थाएशे तो निलकंध वर्णी पांच दिवस पोते हरीद्वार मां आवी रीते रहा अने शिव परिवार शंकर अने पार्वती रोज और निलकंध वर्णीनी सेवा मां आउता अने येमने आम्रा रस केरी नो रस अने रोटली ए रोट जमार ता ने आवी दिवार पंचेशे लक्ष्मंड जुला पोंचेशे त्या अगर पोंचीने लक्ष्मंड जी ना मंदीर यहां, श्रीपूर पोंचेशे त्या अगर अलक अलक नंदा न दी धनूश्या कारे वही रही शे उद्धवजी इह तपकिया क्रिश्ण भी रहके ताई श्रीक्षेत्रसो प्रथित भया नारद नगरी बसाई श्रीपूर आजनी तारीक पड़ गाम छे यहां महीमा कयो कि जारे करश्ण भगवान पोते धाम पामे अमेने धाम गमन कर्यू ए वखत अमना प्रिय सखा निकटतम अमना सखाएवा उद्धवजी यह उद्धवजी यह करश्ण भगवान ना वीरह नी अंदर आज अग्या आ तब करियु तो अने इतले पवित्र जानी नारग जी ए पन त्या अगर नगर वसावियु तो अने यह नाम पढ़ियू श्रीपूर अने यह अगर महराज पोते पधा रहा अने एवखते शुद्यास त था अने एवखते शी परिस्तिती थे कईव प्रसंग था यह नू शिव दर्शन कर बटु हर शाये लेन बसे रान दी तट आये बिच्छाई के तरुतल म्रिग शाला ध्यान मगन बैठत व्रिश लाला आही प्रथित कमला मठताही मठ महंत जट आयवधाई कर जोरी के बिनती उचारी मठ भीतर आवहू ब्रह्मचारी भच्छन कारन सीह सतावे जीवित नहीं को रहनन पावे हिन्सक पशु यह आवेराती नहीं को भीहरत है असभाती अरूमठ में भोजन कचुलीजे रात बसे राभ रहीजे मंदिर भागी रथी ततराजे तह कमलेश्वर शंभु विराजे महराज त्या अगर भागी रथी नदीना कांठे पहुंचया श्रीपूर मा अने एक कांठा उपर अज कमलेश्वर महादेवनु सुखबत सुन्दर दिवाल त्या अगर शिवा ले है तू अने त्यां अगर महराजे शीव दर्शन करया अने नजिक मा वरुक्षहतू काठा अगर वरुक्षनी नीचे फोते रातवासो करवानू नक्की कर्यू सुरियास तथा ही चुक्यो तो ए वखते मठना महंत जीया निलकन धोरनी ने जोया अने दोड़ता त्यां गड़ावया अने वात करी के वर्णी आप मारो आश्रम छे मठ चे नी अंदर पधारो तो सारू कारण के अत्यारे सुरियास तथा ही गयो चे बच्छन कारण सीह सतावे कारण के यां रोज सांज पड़े सीहनो त्रास चे रोज एकाद पशुनू मारण पण करी जतोवे चे ले सीहनो भगे चे आप कुरूपा करी मारा मठनी अंदर आओ तो त्यां संपूर्ण पणे निर्भय पण आप थाशो साथे साथे आप भुख्या पण अशो तो आपना माटे भोजन नो पण बंदोबस्त मठनी अंदर थाई जशे ले कुरूपा करी ने मठमा पधारो पण ए वखते निलकंध वर्णी के वो अद्भूत उत्तर नेन मुंद बटो बैठ ही निर्भय स्थिर सुख चैन मन्द मन्द मुस्कीर हो सुनी महंत के बैन कह बटु हम तो बसतिन जावै एही बिधिस्थान बहुत उर्भावै सरितानी अरे बास हमारा भुविशय नीनभ चत्र पारा अरु महंत मैं जिमु एक बारा निकट नही कछू राखन हारा भया महंत कू अचरज भारी बटु को नी रेखत बारे ही बारी कह बटु हम तो बसतिन जावै महात माजी ने अमने तरत कई दी दू कैमे तो वस्तीनी अंदर जवा माक्ताज नती वस्तीमा अमने रहू गमतू नती अमने तो आवन परवतन नदी किनारो एज गमे छे एही बिधिस्थान बहुत भूर भावै आस्थान अमने बहु पसंद छे सरीतानी अरे बास हमारा सरीतानी पासेज अमने रहू गमेशे भुवी शयनी नव छत्र अपारा केवी खुमारी साथे जवाब आपेशे के अमार अमाटे का पुछुई एज शया शे अने आकाश चे एज अमार अमाटे छत्र शे अरू महंत मैं जिमू एक बारा अने महंत जी हुँ तो दिवस मैं एक जवार जमू शुए अत्यारे भोजन नी पन मने इच्छा नाती आगो जवाब आपियो एटले पहला महंत जी ने पन खुब जाश्चर ये थयु अने हजी पन वरनी खुब सुन्दर वो ते ग्नान या मह अन्द जी ने पिरसेशे नहीं डरते कबू मौत जुआवे हम तो आतम मगन रहावे मैं जनी मृती से पर अति दूरा मोसन काल धूजत अति कूरा सुन हु महंत मरन वय जाको जोगन कब हूँ सधे गोता को मौतन पर से यूँ छिप जाओ ललाट लिखी सो कहूँ वै पाओ गुहा गहवरिये गगन बसे को जलके भीतर मास करे को लोह भवन को गहन बनावे फिर भी मौत उसे भखी जावे नहीं डरते कभू मौत जुआवे तो मैं आम रुत्यूनों भई बतावो शो सी आवी ने मारी नाक्षे पण हमे तो मारा आत्मानी अंदर अज मगन रही है शी है मैं जनी मृती से पर अती दूरा मौतो जन्म मरन करता क्या है दूर शू मोसन काल धुजत अती कुरूरा अती शै कुरूर ये वो काल ये तो मारी अगर थर थर कंपे शे सुना हूं महंत मरन भय जाको जोगन कभव सदेगो ताको हूं तो जोग कड़ा सिद्ध करवा माटे निकले ओचू जो महंत जी आवी दिते मृत्यू नो भय होए तो ए मानस ने कोई दिवस जोग कड़ा वरेज नहीं मौत न परसे यूं चिप जाओं तमारा मठनी अंदर मृत्यू आवशेज नि तमारा मठनी अंदर मृत्यू आवे नहीं कोई दिवस महंजी तो चूप थी गया हमने तो कहीं बोलवा पनू जातू नहीं निलकंध वरनी ये समझावियो गुहा गहवरी गगन बसे को जलके भीतर बास करे को लोह भवन को गहन बनावे फिर भी उसे भखी जावे कोई उन्डी गुफा नि अंदर घुसी जाए कोई आकाश नि अंदर जतोरे कोई पाणी नि अंदर घुसी जाए कोई लोधानू भवन बनावी नहीं अंदर निवास करे पन मृत्यू तो अवश्यम भावी शे एतो दरेकना ललाटे लखाईने जावतू इतला माटे हजी पन आगर खुबत सुन्दर उपदेश निलकंट वरणी आपे शे बाल युवा अरुब्रिद्ध हो किधों रंक भुपाल जाति स्थिति वय नागिने बडी मौत की चाल आयु डोरियती जटिल बनाई तूटही पुनिनई सांधै जाई करत दवाई बैद पारा किंतु तुटी नही सांधन हारा मूरक सोही मरन भय जाको मृत्यू पाश पड़ा गलबाको आज किदों कल अबैस बेरा मृत्यू डारी है निश्च डेरा अस्त्र शास्त्र बलस वही निकामा मौत गती अविरत सब ठामा चनभंगुर तनकी के आसा मुर्ख करत है खलू जीवी ताशा मुर्ख करत है खलू जीवी ताशा निलकंट वरणिये बाद करी के बाल युवा अर वृद्ध हो किदों रंक भूपाल जाती स्थीती वय नागीने बड़ी मौत की चाल बाड़क होई युवान होई के वृद्ध होई रंक होई के राजा होई कोई पंप्रकार नी जाती के स्थीती एम रुत्यू गणतू नथी एवी रुत्यू नी चाल शे कोई समझीशक एम नथी आयू डोरी अती जटिल बनाई भगवाने आयुशे नी दोरी अती शे जटिल बनावी शे तूट ही पुनी नहीं सांद ही जाई एक वार तूटी पशी एने कोई सांदवा माटे समर्थ नथी करत दवाई बैद अपारा किन्त तूटी नहीं सांद नहारा वैद पण खुबज बदा आउशद ने बदू करे उपचार करे ऑपरेशन करे पण एक वार आयुशे नी दोरी तूटी ए तूटी पशी कोई एने सांदी शक्तु नथी मूरख सोही मरन भई जाको इटला माटे वरणी कहेशे के ये मूरख छे के जने मृत्यूनों भई छे अहिया पण निलकंट वरणी आपणने आ समझाव मागेशे कि आपने मृत्यू थी डर्वानी जरूर ना थी पण मृत्यूने सुधार्वानी जरूर से जो मृत्यूने सुधार्य ने तो बेड़ो पार थाई जाए कारण के मृत्यू तो आववान उच्छे जातस्त्य ही दुरुव मृत्यू हूँ करवानों होतो न जे वात कुबद सादी गुज्राती भाषामा कवि नारणदा से आपणने समझावी जन्म्यात्यां थी जरूर जानों मरवानूँछे मां थे आव्या त्यारे शुला व्याने शुलाई जावू साथे जी भाई शुलाई जावू साथे जी एक जन मेने एक मरे छे स्थिर न थी कोई थरवा जी मरी गया ते जन मधरे ने जन मधरे ते मरवा जी संसार सघलो काल चवाणू कर्मवशनर नारी जी दास नारायन पजन करी ले सफ़ड करो जन मारो जी जन म्या ते जरूर जाणो मरवानू छे माथे जी आवाद साथी भाषा में आपने समझावी चे गुणातिताने स्वामी पन आपने के शे के सो वरश पूर्वे आपनी गनाती नी अंदर कोई हतू नहीं अने सो वरश केडे पन कोई हशे नी अब दू वच्चे न अब दू खेल छे आपने पन कोई रेवाना थी निष्टीत वाद छे एटले वरणी आपने समझावा मागे शे के मृत्यू ने आपने सुधारी लेऊ जो ये बागे मृत्यू तो मानस गम में अटला प्रहत न करें तो पना उतु हुए चे त्या रश्यानों जे स्टालीन है तो जे स्टालीन है रश्यानी अंदर वर्शो जुनी जाकी राजाशाई ये राजाशाई ने जड़ मूर्थी नामूद करी ने रश्यानी अंदर साम्यवाद नी स्थापना करी थी ये स्टालीन अने अत्यारे तो जो के रश्यानी अंदर साम्यवाद पन रहे हुना थी त्या तिक सब्सक्री पर emailed me the việc in myijs' ने कमें जरबओु मारी नाक्स SM त Supply cocktail आध्य कोई दिवस टाज आ आधा 걌 no jalha Assan of everything आध्य कोई दिवस टाज आधा आधा दाधा आधा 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 है यह भी गरम रसोय ने खादी ना थी, कारण रसोय बने रसोय पहला में पहले टेस्टिंग थाए इना मानसों उपर, बार कल्लाक सुधी इना मानसों उपर कहीं असर ना थाए पची वासी खावानु यह खावानु इना करता आपने सुख्या के वाई है के नहीं, कोई प्रकार आपने साए मानस गम्मे अटला प्रयात ना करे, पर यहनु मृत्यू यह लखाये लूज होए छे, तो यह तला माटे यह निलकंड होरनी आपने समझाव मागे शे आजे पर बदा राजकारणियों जोई है, बदा जेड प्लस सिक्योरिटी लही ना फरता होए छे, इंदी तेटली मानस सिक्योरिटी राखे गम्मे तेटला जिव्वा माटे प्रयात ना करे, पन मृत्यू तो कपाडे लखायेलू होए छे, तो यह प्रमाने आउतुझ होए छे, एनी अंदर कोई पन मीन मेख रहतो ना थी, तेटला माटे निलकंड वरनी अहिया महंत जी ने समझा पन मेख रहतो ना थी, जे डरे शे तो मुरक छे, अने एथी पन आगल निलकंड वरनी आत्माने परमात्मानु अध्भूच ग्नान एपोते पिदसे शे अजर अमर अरूचिन्मय भासी कही आत्मा अजबी नाशी भावतिकतन को मौत भखेगी नहीं आत्म नहीं आत्म को परस सबेगी नश्वर एतनु छांड के जाई हों अक्षर धाम सोकाहे को शोक करूं अजर अमर अरूचिन्मय भासी कही आत्मा अजबी नाशी के हूं तो आत्मा शूँ हूं अजर अमर शूँ अविनाशी शूँ जे कहीं पढ़ शे तो आ देह पढ़ शे मृत्यू मारू नथी थवानू शे अंतेना ओगन चालिसमा वचना मृत्मा महराजे बाद करी शे क्या आत्म अगनान थे पूर्वे पर्ण अनादी कार्थिया जीव तो माया नीयू साथे सम लगना चे माया नीय अंतर पडेलो चे तेहीं चेतर माया ए जीवनू कई बगाड़ी शकी नाती है वो चे जी जीव तनु छाणी के जाई हो अक्षरधाम, साथे साथे अक्षरधाम नी वाद करेशे, के कदा जा दे पड़्शे तो अक्षरधाम नु सुख प्राप्त करेशू, आपने तो जीवते लाखना ने मुए सवा लाखना, मर्या पची पन आपने तो विशे शुख भगवान ना धाम सुख प्राप्त थाशे, सो कहे को शोक करू, शाष्वत जहां अवीराम, शाष्वत मारे जे स्थानी अंदर रहवान हूँचे, त्या हूँचे, इस्तो शामाटे मारे अवीरिते शोक करू, और मुत्यू थी डरू, आरी ते वाद करी, ए वखते महन जी ए खुबज आजी पुनी पुनी बटू को बहु समुझावा, किन्तु लेश नहीं सो भी चलावा, राख हुए नरे सिह भगवाना, बाल जोगी हठ कठी ने चुडाना पुनी पुनी बटू को बहु समुझावा, बहु समुझावा माटे प्रहत न कर्यों तेम छेता पर निलकंट वरनी पोते द्रड रहा, अडग रहा ए वखते हरी हरी, एमकरी ने महन जीये त्यां थी चालती पकडी, एक तो बालक शे ने पाचा जोगी शे बेहठ बेगी थाई आम तो दुनिया मां त्रण हठ पंकाये लीशे, बाल हठ, स्त्री हठ अने जोगी हठ, एक वार पकडी ए पकडी ने पशी मुके नहीं जिम बालक हो एने आपड़ी पास आगर धम पशाडा कर एक बस मने रमकडू लावी आपो, एने रड़ा रोड करी मुके ले आपड़े लावी जापवू पड़े, न शूट के आपड़े लावी आपवू पड़े, गंबे तेम करी ने, ए बाल हठ, ए पकडी ए पकडी, ए पन जे कहीं मागे ने, जे कहीं अवी रिते वाद करे तो पछी ये प्रमाने करूज पड़े, फ्रांस नो बादशा थे यो लुई चाउदमो, एने एवी बाद करी शे, के यूरोप ना बधा देशों ने संधी करा होता, जेटलो समय लागे, एटला समय माँ पन स्त्रीनी स संधीना था, लेने पोता ने, वो हनु बहुत ही गयो शे जे वह लाद स्त्री हठ, तो त्री हठ ने लेगने पन आवा प्रश्णो सर जाता होए चे, अने साथे साथे त्री जी हठ ये पंकाय लिए जोगी हठ, एक वार जे जोगी होई, साधू होई ने ने हठ करी, ने प् आनदे बजाट ए पकड़ी बाता पर गुचे कि अगण सबगिक है कि आख और शाग हें काली रोती ने धोली दाल दाल आले दुद्पा करने माल पूआ एक करी ने आपो और यह काली रोती ने पाशु के तलू । फ्षट रोती ने हात दाल आपो एक एक जंड ने वेत रोटी एक वेत नी थपपी जा एक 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 जण उलाडी जाए एक आखी एक एक जण माल पुवा नी खाई जाए येवा बदा तगड़ा बदा बाओ होता अवे गाम लोकों नी स्थीती ना होई तो पाशा त्रागा करे गाम लोकों ने रंजाडे मारे पीटे अने पराण एमनी पाशे थी अब दू पड़ावे श्रीजी महाराजे तो जे त्यागीओ बना वे आशे ने संतों ने आदर्श बना वे आशे संतों ये खेवी रिते वर्थू तो ब्रह्मर वृत्ती थी रहू। पन्ident गुरुहस्थ ने कोई पन्म प्रकारनो एना व्र वहार ने नुकसाँ न थाये रिते लिए। महराजे पन आ एक विवेक बधा त्यागी उने पन शिखवाड़े हो शे तो महराजे जे त्यागी बनावे बधा जुदी प्रकार ना बनावे आवा नसी बनावे बधा हठ पकड़ी ने बेसी जाए पन आवा पन बधा नागड़ा बावोवे समय मा आओता तो अहीं आ तो ए इच्छा जे था एक हरू और महंची पाशा मठनी अंदर गया और हवे यां कवी वर्णन करेशे शू परिस्थिती थाई दोन पहर जब नीती दोन पहर जब बीती निसाई दहाड सीह की देत सुनाई तब महंच की निंदर तूटी जट गवाख से देखत जूटी महंच बटु को देख रहा ध्यान मगन भैहीन दृत गतिलप क्यो सीहत हाँ बटु को निसान कीन मठ पति देख ही सोचन लागा काल कवल हो यगो बटु पागा नैन मूंद पुनी जब ही खोले देख ही चकित चकित मन डोले बैठ उसीह बटुक पहिताई बटु रलेशन चन चलताई ग्रिष्टी पात बटु तिन परकीना चन मेले चत सुवती दीना सोचत मन में देखी महंताः आउन हो यगो यबटु संताः निश्टित आये शिवतन धारी इमवा क्रिष्ण के इमवा क्रिष्ण के विश्णु मुरारी बेप्रहर रातरी पसार थाई ने अचानक जसेह गर्जना समढ़ाई महंत जी तो सफाड़ा कोते जागी गया पसारी नी अंदर अने सिध्धा बारी पासे गया अने बारी खोली ने जोयू निलकंट वर्णी तो तोपन स्थीर हता ध्यान मगन हता अने बीजी बाजू सें खुब जडब थी निलकंट वर्णी प्रती जाओतो तो इटले ए वखत एमनी तो आँखों मीचाई गई ने थयू के बस हवे तो बे मिनीट नो मामलो अचे हमना काड़ नो कोड़ियो बनी जशे आ वर्णी अने त्या तो जेवी एमने आखों खोली अने चमतकार सर जायो पिलो सी निलकंट वर्णी नी पासे आवी ने गरीब गाई नी जेम बैसी गई अने निलकंट वर्णी एना मस्तक उपर पोते हाथ फेरव ता ता ए जोईने आ महंद जी विचार मा पड़ी गया क्या कोई साक्षात शिव जी शे विश्णु भगवान छे के क्रश्न भगवान पोते आवे आशे चे कौन अने पशी तो सवार पड़ियू अने ए वखते अवे यां कभी वर्णन करेशे उदित भयार भी होत सवेरा बटू कसी हसीरे नीज कर फेरा जागत सीह ले अंगडाई बंदई सोहरी चरनन पाई अनुभवकिमू बोलत बिनुबानी सीह नयन में छलकत पानी कर पोचाई बटू हसु अनधारा बोली बचन तिन केश सवारा दिग देखत जन दूजत जासे खेल रहो एक बालक दासे जाव हू कही बटू चुटे की बजाई गयो सीह बन घर नी गजाई जाई गयो सीह बन घर नी गजाई उदी त भया रवी हो त सवेरा बटू कसीह सीर नीज कर फेरा सवारे निलकंट वर्णिये जे सीहने जगाड़यो सीहन पन आलस मरड़ी ने पोटे जागयो निलकंट ना चरण एने वंदना करी अने पची तो एनी आखमा थी पन आसू चालया जटा था निलकंट वर्णिये सीहना आसू लूचया अने पची चप्टी वगाड़ी अने पची आगना करी के तमे अवे वन नी अंदर जाओ ने प्रमाने सही पन वन मा पाचो धर्ती गजाओ तो धर्ती दुझाओ तो पोते चाली निकलो आ वात वायू वेगे आखा गामनी अंदर फरी वड़ी करन के आवो चमतकार होई तो तरह तर लोकों ने खवर पड़ी जाए ओगनी सोने पंचाणुनी सालमा गणपती दूद पीवा मंडिया था तो आखी दुनिया नी अंदर फटा फट खबर पड़ी गई बद्दाने अने बद्दा मंदीरों नी अंदर पहुँची ग्यान गणपती ने दूद पीवड़ाओ मंडिया लाओ चमतकारों एतो तरह तज वात वायों के प्रस्री जाए तो आव वरणी को कावा चमतकारी आवया शे वात प्रस्री बधाज गामलों को इमना दर्शन करवा माटे आवया अने ए वकते जारे निलकंट वरणी थोड़ी वार पची विदाय लेता था तो महंद जी पासे आवयाने महंद जी बात करी के वरणी अमारो आश्रम से मठ से वार्शिक एक लाख रुप्या नी आवक से ए मठ तमारो मारो वह मोटो शिश्यगन से बदा शिश्यगन उपर तमारी सत्ता हुँ पन तमारो दास पन तमें अईया जरो केटली मोटी लालाज केवाई अटली मोटी ओफर पन निलकंट वरणी ए ओफर ठुकरावी दीदी नीलकंट कू आ गई हासी एमने तो असू आवी ग्यू कहन लगे हम सदा उदासी हमें तो उदासी चीए अधन सत्ता मेडवा माटे अमें घर शोडी ने निकड़े अनथी अमारो तो अतीशे त्यागी स्वभा होशे तो आवी रीते निलकंट वरणी आठुकरावी दीदू मले पन नव चले ने ए खरे खरा जोगी है आ जोगी नू लक्षन पोताने सामे चाली ने बदू प्राप्ते से जाड़ता मड़ती थी पन कोई दिवस पोते यह नी अंदर ललचाया नाथि स्त्री नी अंदर धन नी अंदर बद्या सत्ता नी अंदर यह ललचाया ज नती तकला माटे संस्कृत नी अंदर एक श्लोग केवां माविव शे Treaty कि विकार हे तु सती विक्रियंते यशाम्न स प्रभुत्वम अविवेकिता एकाई कम अप्या नर्थाया किमू यत्र चतुष्टयम युवानी होई बिजी धन संपत्ती होई त्रीजु प्रभुत्व अविवेकिता अविवेकि पनु होई आचारमा थी एकजवस्तु आपणी पासे होई नितोपन अनर्थ सर्ज्वा माटे पूर्तीशे तो चारे भिगा थाय तो शू थाय तो यहना माटे बिजो श्लोक समझ पड़े मर्क तस्य सुरापानम तस्य भुष्चिक दंशनम तनमध्य भूत संचारो यह योवा कोवा भविष्यती एक तो वांदरू होई वांदरू पोते जमुड मा चंचर शे जनर्थ सर्ज्वा माटे पूर्तू शे पर यहने पास सुरापान करावा मावे दारू पीव पर दे तो शू थाए अने पची तनमध्य भूत संचारो यह अंदर पाशो भूत नो प्रवेश थाए पची तो शू थाए बगवान जाने शू थाए एक तो युवानी युवानी नी साथे साथे आटली बदी संपत्ती मरती थी वार्षिक एक लाखनी आवक अने आप खा जारे बली निलकंट नी आएमेक्स फिल्म बनावताता ने ए वखते तपास करी अंग्रेजो ना ए समय ना गैजेट ने बदू होई ने एनी अंदर तपास करी तो पन खबर पड़ी के आँ मरत खरेखर बहु सम्रुद्ध हतो आजे कमलेश्वर मरत चे ए खरेखर सम्रुद अने ए मठनी महनताई मरती ती सत्ता पन प्राप्त थती ती युवानी धनसंपती सत्ता त्रणे प्राप्त थतू तू पन निलकंट वरनी पोते एनी अंदर लेवाया ना थी प्रमुख स्वामी महराद ना जिवन मा पन आपनने जुवा मले स्वामी बापा जारे पोते आ स संस्थाना धनीक बन्या ए वखत एमने उमर्केटली हाती 28 वर्ष्णी हाती युवानी धन संपत्य अतली मूटी संस्था अबजो नो बदो वईवट होए अने पाची सत्ता पन सत्ता धन संपत्य युवानी बदुज स्वामी बापा नी पासे आयातू चल्ला साइट वरस थी पोटे प्रमुक्षी एकत संस्थाना वीचार तो करो कोई दिवस एमने कोई नी उपर सत्ता चलावी नसी कोई दिवस पोटे धन संपत्य नो एमने मध आवी गयो एचाकी गया हो एऊ तो एमना जीवनमा जवाज मरतू नसी पोटे आटली संपत्य शे पन बदी ठाकुर ज पोटाना नामे एक पन संपत्ती नहीं एक नो पैसो पन नहीं आप रमुक्ष्वामी महराज नी विश्यश्ता चे अने पोटे ठाकुर जी नी संपत्ती पोटा माटे वापरवानी होई ने एक एक पैसानो वीचार पोटे करे पोटे पत्र वांचन करता होई लाइट नी ज पोते वापरे भगवान नी भक्ती शे तो आवी रिते प्रमुक्स्वामी महराज ने धन संपती स्पर्शी शक्या नथी सत्ता नो कोई दिवस मद आवी गयो नथी कहूं कवे मजधाई हमेशा सेवक थाई ने पोते रहाचे तो आ सत्त पूरुषोना जिवन मा थी आ वस्तु आपनने शीखवा मलेचे जानवा मलेचे के आतली बजी वस्तु होई विकारना बधाज हेतु होई पन कोई दिवस पोते नी अंदर ए ललचाता न थी निलकंट परणिये आज हे रीते सत्ता संपत्ती बदु ठुकरावियू ए जोईने महंत जी अने गामलों को पन खुब जाश्चरिय चकित थे गया पहर बैठी बटु चलत भया कानन गहन मझार गुप्त काशी को प्राप्त भये तीर्थ पुरातन सार निलकंट परणिये पची त्यां थी आगल गुप्त काशी गया अने हिमालाईनी यात्रा तो चालूज रेशे हम तो हिमालाईनी यात्रा आ पाराईनी अंदर पूरी करवानों विचारतो पन एपन अपने पूर्ण करी शक्या नसी एपन भगवान नीच्छा पन निलकंट परणिये जहा विचरण करियुछे एनी कई पुर्णा होती ए नती थाई जाती निलकंट परणिये तो चेक लोज सुधी आखो साथ वर्ष एक मास में अग्यार दिवस सुधी हमने वन विचरण करी लूँछे एने विचरण के वाई पन वन वीचरण अने गादी आवया पखी पन एमनू तो विचरण चालू ने चालू ज़रह भिशे आ उत्तर गुजरातना करजी संद गेवा जेवा गामनी अंदर पन महराज किटली वार आवया शे 32 वार महराज पोते गादी आवया पशी केटला वर्ष रया 28 वर्ष 28 वर्ष नी अंदर पोते 32 वार उत्तर गुजरात मा आवया हो एटले हनो अर्षू थयो 10 वर्ष पोते आवता शे ने ओचा मोची एक वार कोपर बे वार पना आवया हो त्यारे पोते आपने समझी शक्किये शे के एमने केटलू वीचरण करे लुआ शे ला मचे आव गावनी अंदर पने विर्थ 32 वार महराज आवेला शे जयां सुधी पेला फईब आए भठ नती राखी त्यां सुधी पची हठ राखी न पची न आवया एवाद तो जुदी तो केटलू बदू महराज पन वीचरण करता शे आपने जुआ मले अने एना एज निलकंठ वर्णी ये सतत वीचरता रहा शे एमना पची गुणाती तानें स्वामी ना स्वरूप मा पोते वीचरता रहा शे भगज जी महराज ना स्वरूप मा वीचरता रहा शे शास्त्री जी महराज ना स्वरूप मा वीचरता रहा शे योगी जी महराज ना स्वरूप मा वीचरता रहा शे अने आजे वर्तमान काडे एना एज निलकंठ वर्णी प्रमुक्स्वामी महराजना स्वरूपे ए वीचरे शे निलकंध वर्णीनी कल्यान यात्रा एके अटकी नती लेनी तो पुर्णा उती शक्या पड़ नती आपड़े यह आजनी पाराणी निकदाज पुर्णा उती करीशू पन निलकंट वरणी नी यात्रा नी कोई दिवस पूर्णा उती थवानी ना थी कारण के महराजे आपनने कौल आपी दिजो छे बरतालनों उगणिस्मू वचनाम रूँ के ज्यारे ज्यारे आद मनुष्य दे आवे छे जीवने भरत खंडने वी छे त्यारे त्यारे भगवान का भगवान ना संत ए अवश्य प्रुथ्वी उपर वीचरता होए छे जिम निलकंट वरणी ये समय संजोगों ने शरीर नी परवा राख्या वगर वीचरन कर्यू छे कारण के जन जन ना मन साच्वी न वीचरन करू ने एक एक हरी भक्त ना मन साच्वी ने दरेक ने राजी करी ने एपन भीडो होए छे तो एवीरी ते प्रमुक स्वामी महराज ये वीचरन करे लू छे निल्कण्ड वर्णिये पोता नी साथे कई पन लिधावगर वीचरन करे लूँछे तो प्रमुग स्वामी महराज पन कई लिधावगर निकल याशे पन वर्णिये जे एकांतिक धर्म धारन करे शे आपने जोय होतू एवी रिते स्वामी बापा पन पोते आ एकांतिक धर्मने धारी ने पोते विच्रन करी रहाँ छे निलकंट वर्णी ए अमना जापने जोयू सही जेवा प्राणियोंना हिंसक भाव टाली नाखे छे तो प्रमुक स्वामी महराजे हिंसक प्राणी जेवा भाव धरावता मनुश्योंना हिंसक भाव टाली नाखे छे आपना बधानी अंदर ती क्रोध इर्शा लोब मान ए बदू टाली नाखे छे अवा आवी हिंसक आसोरी प्रकृती धराव नारा जे ओधरकाना रामसंग बापू होए के तड़ाजाना रिशुबा सरकार होए ते बधानी हिंसक भृत्ती टाली ने एक मानव माथी मुक्त अने मुक्त नी पगव पद्वी मां एमने बेसाडी दिधा छे बगत माती मुक्त अने बनावी दिधा छे तो आवी रिते निलकंठ नुझ कारिया वर्तमान काड़े प्रमुक स्वामी महराज करी रहा छे कारण के निलकंठ जेमना द्वारा कारी रहा छे निलकंठ वर्नी एक खुबज कठोर तप पुलहाश्रम वगेरी नी अंदर कर्यू तो प्रमुक स्वामी महराज पण जे वीचरण करी रहा छे आने मान अप्मानने बदू जेमने सहन करी रहा छे पन एक तपज गणी शकाए तो निलकंठ नी जेमने पन एतप करेलू छे निलकंठ एपोते आजे प्रमुक स्वामी महराज ना देह मा पोते सांगव पांग रही ने आवीरी ते वीचरण करी रहा छे तो निलकंट वरनी पन आपने समझावे छे एमना विचरन द्वारा कि अमारा विचरन प्रमाणे जो तमे तमारू आचरन करशो तो अमारो दाखडो सफ़ल गणा छे अने आ पारायनी यथार्थ पूर्णा हुती पन एज छे तो निलकंट वरनी ना आचरन प्रमाणे आपनू आचरन थाए निलकंट वरनी जेम एकला चाली निकल्या एम आपने पन कोई पन जातनो संगाथ साथ न मड़े तो पन मंदीर आवगू आम तो यहां तो आटली मोटी संख्या थाए छे लेगो तो प्रश्न थाय ज नहीं पन निलकंट वरनी पोते एकला चाली निकल्या शे आपन न समझावे शे तमारे पन रोजे रोज तमारू ध्ये स्पश्ट करू निलकंट वरनी आपन वती पोताना लोई मास बदू सुक्वी ना क्यू छे तो एना द्वारा पोते समझावे शे कि तमारे आव NEW आकरू तप पूता नी साथे पाणी गालवानों टुकडो भूलया नथी तो आपनने समझावे शे के तमे पन शिक्षा पत्री ना मारा आपेला नानामा नाना नियमों नी अंदर चुक पाडशो नहीं निलकंडवर्णी आपनने समझावे शे के अमे तो सुख दुख नी अंदर पन विच्णनाट का विउन थी तो तमे पन अल्प काजे आओ महामुलो सत्संग ए मुकी देता नहीं निलकंड वरणी आपने समझावे शे के में बदा शास्त्रों वाँची लिधा शे शास्त्रों ना सारूप गुटको लई ने निकड़ आता तो तमारे हवे बदा शास्त्रों वाँचवानी जरूर न थी पन रोज एक वचना मुरुत ने बे अरे दस स्वामी नी वातो तो तमे माज जो एटले आटलूज तमे कर जो तो पन निलकंड वरणी केशे के हूँ तमारा उपर ए राजी थाईश अने निलकंड वरणी छेले आपनने समझावे शे के जहां अगर तमने साधूता जोवा मले भक्ती जोवा मले अक्षर पुर्षो तमनू शुद्ध गनान जोवा मले तो त्यां अखंड हूँ निवास करीने रहुचू एम तमे समझ जो कारण के निलकंड वरणी नी पन कल्यान यात्रा क्यां अगर अटकी लोजपूर मा जियां अगर मुक्तानन स्वामी वगेरी नी एमने साधूता जोई भक्ती जोई अने साथे साथे अक्षर पुर्षो तमनू शुद्ध गनान जोई एटले त्यां अगर पोते रोकाया आगना ने उपासना जियां यथार्थ हो एत्यां अगर तमने मने सोध जो तो वर्तमान काड़े प्रमुक्स्वामी महराज नी अंदर आपनने आगना उपासना साधूता बधाना दर्शन थाए शे तो निलकंठ वर्णी प्रमुक्स्वामी महराज द्वारा विच्रण करी रहा शे एम आपने आजे छाती ठोकी ने बधाने कई शकी एम चीए आपना पन बहुँ मोटा भाग्या शे ये ना एज निलकंट परणी प्रमुखस्वामी महराधना स्वरूप मा आपडने प्राप्त थया आषे तो आज ना दीवसे प्रार्थना करी एमना chapters chadhan आपना वीचरण प्रमाने अमारू पन एवु आचरण बने तो अमे पन आपना वीचरण आरी ते यथार्थ श्रद्धान्जली आपी शक्ये श्री स्वामिनारायन भगवान नीजे इति श्री स्वामिनारायन चरितमानसे चिरंतन सुखार्णवे वनविचरण नामद्वितिये विहारे लक्ष्मन जुला श्री नगर प्राप्त नीलकंठ ब्रह्मचारी नामा नवमह कलोलह स्वामिनारायन नारायन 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 स्वामिनारायन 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 नारायन नारायन स्वामिनारायन नारायन नारायन स्वामिनार्यन नारायन स्वामिनारायन याध में पेश्मन्याड सेवामिनारायन